नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Lalit Kumar Gangele अपने चैनल के एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो है hydrocele के बारे में। और क्योंकि आप सब में से ज़्यादातर लोग जानते हैं कि मैं जो टेस्टिस में होने वाली मोस्ट कॉमन समस्याएं हैं उनको कवर करने की कोशिश कर रहा हूं अपने इस चैनल के वीडियोस के माध्यम से, और मैं उस श्रृंखला में ऑलरेडी एपिडिडाइमल सिस्ट और वेरिकोसिल के ऊपर वीडियो बना चुका हूं। तो आप में से जो भी नए दर्शक जुड़े हैं जो उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो उसका लिंक ऊपर कार्ड में मैं दे दूंगा, आप जाकर देख सकते हैं। बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। और सिर्फ एक जो वीडियो, जो एक बीमारी, एक जो एक प्रॉब्लम जो टेस्टिस में होने वाली सबसे कॉमन प्रॉब्लम है और जो वो बच रही थी वो है hydrocele. तो इसी तरह मैं hydrocele के ऊपर वीडियो बना के उस पूरी की पूरी जो एक क्लस्टर है बीमारियों का जो बहुत कॉमनली टेस्टिस में पाई जाती हैं वो पूरा हो जाएगा, जो कि है epididymal cyst, varicocele and hydrocele. तो दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करने के पहले मैं आप सबका बड़ा धन्यवाद करना चाहता हूं कि आप लोग चैनल को इतना ज़्यादा प्यार दे रहे हैं। पिछली बार कुछ लोग लाइव स्ट्रीम जो पहली थी उसके अंदर जुड़े थे, पर दोस्तों अगर आप लोग वाकई में इस चैनल को पसंद कर रहे हैं और अगर आप चाहते हैं कि मैं इसी तरह से आपके लिए इन्फॉर्मेटिव कंटेंट बनाता रहूं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है तो कंटेंट को लाइक करिए। आपको अगर आपको कंटेंट बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है तो प्लीज़ उसको अपने कलीग्स और दोस्तों के साथ शेयर करिए कि जिससे ये जो ज्ञान की बातें हैं वो उन तक भी पहुँचें, ठीक है ना। और जो भी मेरे सब्सक्राइबर उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ आप एक बार नोटिफिकेशन बेल को ऑल के ऊपर जाके आप क्लिक कर दें, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि ज़्यादातर सब्सक्राइबर ने शायद नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे नहीं रखा, इसके कारण शायद उन तक प्रॉम्प्टली कंटेंट का इंफॉर्मेशन नहीं पहुंचती जब भी मैं चैनल पे कोई अपडेट करता हूं। और मैं लाइव स्ट्रीम भी करता हूं, मैंने ये कभी इस चैनल पे लाइव स्ट्रीम करी है, भविष्य में और फ्रिक्वेंटली करूंगा जब मेरे साथ और ज़्यादा लोग जुड़ने लगेंगे। तो दोस्तों सीधे वीडियो की शुरुआत करते हैं, ठीक है ना। आज का जो वीडियो है वो hydrocele के बारे में है। hydrocele, hydrocele, सील मतलब pertaining to the testis. Generally जो सील वाली बीमारियां हैं जैसे कि स्पर्मेटोसील, ठीक है ना, वेरिकोसील, ये सब जो है एक सैक की बात हो रही है कि तो एक जो टेस्टिस का जो डिजाइन है, जो टेस्टिस का डायग्राम अगर आप देखें तो that is the pouch like. तो एनीथिंग जहां पे सील की बात होती है वो बहुत ज्यादातर संभावना है कि that is pertaining to the human testis, ठीक है ना। तो ये hydrocele नाम से ही पता चल रहा है, हाइड्रो मतलब पानी और सील मतलब स्क्रोटम या फिर टेस्टिस या सैक। तो टेस्टिकुलर सैक के अंदर पानी भर जाने को हम hydrocele बोलते हैं। अब इसकी परिभाषा क्या होगी, इसके डायग्राम्स क्या होंगे, अगर हमारे सामने ये दो चीजें आ जाएंगी तो हम ज्यादा अच्छे से समझ पाएंगे। तो दोस्तों सीधे हम दूसरी स्क्रीन पे चलते हैं। सबसे पहले हम इसका डेफिनेशन देखते हैं। अ hydrocele, hydrocele, ये देखिए इसको उसने तीन भागों में संधि विच्छेद में तोड़ा है। Hydrocele is a type of the swelling in the scrotum that occurs when the fluid collect in the thin sheath surrounding the testicles. जैसा कि आप में से ज्यादातर लोग जानते हैं इस बात को कि हमारा कोई भी ऑर्गन होता है वो एक शीथ के अंदर कवर होता है। शीथ मतलब एक उसके ऊपर लेयर होती है, ठीक है ना। जैसे लंग्स है तो लंग्स जो है प्लूरा से कवर होता है, प्लूरल मेम्ब्रेन होती है, और वो प्लूरल मेम्ब्रेन के बीच में प्लूरल फ्लूइड होता है। वैसे ही हार्ट है, हार्ट पेरिकार्डियम से कवर्ड होता है। हमारा जो इंटेस्टाइन है, एब्डोमिनल कैविटी है, उसके ऊपर जो शीथ अंदर से चढ़ी हुई है, that is what is known as the peritoneum. तो कहने का तात्पर्य यह है कि हर एक ऑर्गन, कोई भी ऑर्गन ऐसा बेयरली मेयरली नहीं रहता, हर एक ऑर्गन को ऊपर वाले ने एक शीथ, एक कवरिंग के अंदर कवर करके रखा है, सो that उसका ज्योमेट्रिकल स्ट्रक्चर, उसका पेरेन्काइमल टिश्यूज जो हैं वो दे, वो एक शेप में रहे, ठीक है ना। तो उसी तरह से जो टेस्टिस को कवर करने वाली जो शीथ होती है उसमें जब पानी भर जाता है, मतलब पानी भर जाता है मतलब ऐसा नहीं वो पानी कि भाई कहीं से पानी लाके कोई ने डाल दिया, नहीं, that is the effusion, that is the serous effusion होता है। जब वहां पे सीरस इफ्यूजन होता है तो हम उसको hydrocele कहते हैं। जिस तरह से प्लूरल मेम्ब्रेन में जब इफ्यूजन होता है तो उसको हम निमोनिया कहते हैं, प्लूरिसी या निमोनिया कहते हैं। पेरिटोनियल कैविटी के अंदर जब इफ्यूजन होता है उसको हम असाइटिस कहते हैं। जो घुटने की साइनोमेवियल, साइनोवियल मेम्ब्रेन, जो घुटने के अंदर एक मेम्ब्रेन होती है, that is what is known as the serous membrane, उसको साइनोवियल मेम्ब्रेन बोलते हैं। जब उसके अंदर पानी भरता है तो हम उसको क्या बोलते हैं, नी जॉइंट इफ्यूजन। उसी तरह से when there is the serous cellular effusion in the sheath that covers the testis, it is known as the hydrocele. इसको बोलते हैं हम hydrocele, है ना। तो ये हमने समझी परिभाषा। अब hydrocele का जो सिनेरियो है, hydrocele is the common in the newborns, ये बच्चों के अंदर बहुत आमतौर पे होती है, and usually disappears without treatment by the age of 1 year. Old boy and adult men can also develop the hydrocele due to the inflammation या injury within the testis. देखिए अब यहाँ पे जो बात आ रही है मेन कॉज की अगर हम बात करें तो हमने देख लिया बच्चों में, छोटे बच्चे न्यूबॉर्न में होती है, एक साल तक अपने आप चली जाती है, पर एडल्ट्स भी इसके शिकार हैं। और ये आप सब लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, अगर आप डॉक्टर हैं, अगर आप एज अ पेशेंट हैं, आपके परिवार, घर परिवार में कई लोगों को ये होगी, तो ये बहुत ज़्यादा तादाद में एडल्ट्स के अंदर और एडल्ट्स में पाई जाती है, एजेड्स में पाई जाती है, ओल्ड एज में पाई जाती है, मिड एज्ड मेल्स में पाई जाती है।
तो यहाँ पे कॉज की बात करें तो कॉज तो क्या है, इन्फ्लेमेशन है। इन्फ्लेमेशन या तो कोई इडियोपैथिक इन्फ्लेमेशन हो सकता है, स्ट्रेप्टोकोकस स्टेफाइलोकोकस का इन्फ्लेमेशन हो सकता है, कोई इंजुरी हो सकती है। इसके कॉज के अंदर एक और चीज बताते हैं, जो बाइक राइडर्स होते हैं जो बहुत लंबा लंबा राइडिंग करते हैं, तो due to the continuous pressure in the region of scrotum ये डेवलप हो जाती है। जो वेट लिफ्टर्स होते हैं, जो बहुत एक्सरसाइजेस वगैरह करते हैं, जो वेट लिफ्ट करते हैं, तो वेट लिफ्ट करने में इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर बढ़ता है और वो अल्टीमेटली कहीं ना कहीं वो प्रेशर नीचे की तरफ ट्रांसमिट होता है, तो ये जो वेट लिफ्टर्स होते हैं इनको जनरली hydrocele हो जाता है। बट यहाँ पे मैं आपका ध्यान एक चीज की तरफ ले जाना चाहूंगा जो होम्योपैथिक एस्पेक्ट से बहुत इंपॉर्टेंट है hydrocele को समझने में। होम्योपैथी में यह बताया गया है कि जो मम्स होता है, मम्स मतलब गलसुआ है ना, पैरोटिड ग्लैंड का इन्फ्लेमेशन, जो मम्स होता है ना, जो बेलाडोना की पट्टियां लगाते हैं छेद छेद वाली, वो मम्स, अगर वो मम्स किसी बच्चे को बचपन में हुआ है, अगर उसको हम माल ट्रीट करें तो इन the near future वो जो मम्स है वो वहां से तो गायब होता है, वो तो वहां से चला गया, but over the next coming year वो वहां से गायब होके बॉडी के अंदर इन, एक इनर्ट स्टेज में रहने के बाद वो इन्फ्लेमेशन ऑफ टेस्टिस में मेटास्टेसिस होता है। ये होम्योपैथिक कंसेप्ट है। अगर आप लोग होम्योपैथी के छात्र हैं, डॉक्टर्स हैं, तो आप इस बारे में जानते हैं। अगर आप पेशेंट हैं तो आप ये जान जाइए कि if you have any patient of mumps, क्योंकि मम्स आज की तारीख में ओल्ड एज में भी हो रहा है। पहले एक जमाना था छोटे बच्चों को होता था, उसके बाद मम्स नहीं होता था, बड़े लोगों में नहीं होता था, पर आजकल हो रहा है। और वो मम्स का अगर माल ट्रीटमेंट हुआ या उसको properly handle, technically rationally handle नहीं करा, तो वो मम्स का मेटास्टेसिस होता है नीचे टेस्टिस की तरफ, and it will result in the form of chronic hydrocele. तो दोस्तों हमने इसके कारण करण के बारे में, इसके मतलब डेफिनेशन के बारे में हमने बात करी। अब हम छोटा सा एक डायग्राम देखेंगे, उसके बाद हम सीधे ट्रीटमेंट पे जाके वीडियो को खत्म कर देंगे कि hydrocele कैसा दिखता है। देखिए आप इस वाले, इस वाली स्लाइड में आप देख पा रहे हैं, तो यहाँ पे देखिए ये नॉर्मल टेस्टिस है ना, ये पेनिस है, ये नॉर्मल टेस्टिस है, ये है ना वसा डिफरेंशिया वगैरह वगैरह है। ये hydrocele के अंदर ये चीज होती है कि ये एपिडिडाइमिस है और ये, ये जो टेस्टिस है, ये देख रहे हैं, ये, ये पिंक कलर का जो टेस्टिस है, इस टेस्टिस को कवर करके एक शीथ होती है जो कि नॉर्मली तो बिल्कुल इनविजिबल होती है, बहुत पतली शीथ होती है, और जब उसके अंदर पानी भरता है, उसके अंदर सीरस इफ्यूजन होता है, तो this is what is known as the hydrocele. और आप में से जितने लोगों ने एपिडिडाइमल सिस्ट और वेरिकोसिल का वीडियो ध्यान से देखा है, ठीक है ना, तो आप लोगों को ये बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। जिन लोगों ने एपिडिडाइमल सिस्ट और वेरिकोसिल का वीडियो प्रॉपरली देखा है, अच्छे से देखा है, तो आपको समझ में आ रहा होगा कि there is no point of confusion between these three diseases. मतलब hydrocele एकदम अलग होता है, एपिडिडाइमल सिस्ट एकदम अलग होता है और वेरिकोसिल एकदम अलग होता है, ठीक है ना।
सबकी इन्वेस्टिगेशन टेक्निक के अंदर मेन जो टेक्निक है दैट इज सोनोग्राफी. ये सारों चीज़ों का सत्यापन और कंफर्मेशन सोनोग्राफी से होता है। आइए एक और छोटा सा डायग्राम देखते हैं। अब ये यहाँ पे देखो, ये बहुत डिटेल वाली बात है, पर आप अपने को इतना डिटेल में नहीं जाना है कि नॉर्मल टेस्टिस है, ये नॉन कम्युनिकेटिंग हाइड्रोसिल है और ये कम्युनिकेटिंग हाइड्रोसिल है, तो अपने को इतना डिटेल में जाने की कोई आवश्यकता है ही नहीं। एक और डायग्राम से समझते हैं कि this is the normal testis and this is the condition which occurs in the case of the hydrocele, ठीक है ना। तो आज हमने ये समझ लिया अभी तक कि भाई what is hydrocele, hydrocele क्या होता है, क्यों होता है, कैसा दिखता है, होने का क्या कारण है, डेफिनेशन क्या है, कैसा दिखता है। दोस्तों बिना समय बर्बाद किए 10 मिनट का वीडियो ऑलरेडी हो चुका है, सीधे ट्रीटमेंट पे चलते हैं। हाइड्रोसिल के अंदर the three most important homeopathic medicine जो हैं वो ये हैं। पहली है एपिस मेलिफिका 30, एपिस मेलिफिका 30, ठीक है ना। ये आपको गोलियों में चार चार गोली दिन भर में 3 बार लेनी है। The second most important medicine is pulsatilla 30, pulsatilla nigricans 30, ये भी चार चार गोली दिन भर में 3 बार लेना है। एंड द थर्ड मेडिसिन, ये ऑप्शनल हो सकती है, अगर आपको ज़रूरत पड़ रही है तो लीजिए। और लेने के पहले दोस्तों एक डिस्क्लेमर दे रहा हूँ, ये जो वीडियोस बनाता हूँ मैं ये सिर्फ इंफॉर्मेशनल पर्पस के लिए हैं, ठीक है ना। इनके अंदर बताई गई कोई भी दवा का सेवन आपको अपने मन से नहीं करना है। आपको अपने शहर में जिन होम्योपैथिक डॉक्टर साहब के सानिध्य में आज तक आप चीज़ें लेते आए हैं दवाएं, आपको उनकी सलाह के बाद ही लेनी है, ठीक है ना। And the third medicine is the rhododendron 30, rhododendron 30. So the three medicine for this hydrocele are, first Apis mellifica 30, second Pulsatilla 30 and the third is the rhododendron 30। और ये जो दवाएं हैं लगभग 70 से 80% केसेस में जिन लोगों को हाइड्रोसिल है उनको ये फ़ायदा करेंगी, और आप लोग इन दवाओं का सेवन करें खुद अपने होम्योपैथिक डॉक्टर की सलाह के बाद। और अगर आप डॉक्टर हैं तो आप अपने पेशेंट्स को ये देकर देखें और फिर प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपके मरीज़ों को या आपको कितना फ़ायदा हुआ। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। बहुत जल्द एक नए वीडियो में या फिर किसी एक नई लाइव स्ट्रीम में आपसे मुलाकात होती है। तब तक के लिए नमस्कार।